दुर्ग के न्यू बस स्टेंड स्थित नई पानी टंकी के पास श्रहीद वीर नारायन सिंग की आदमकाद प्रतिमा इस्थापित करने महापौर की अध्यक्षिता में M.I.C. की बैठक सदस्यों द्वारा पूर्ण बहुमत के साथ पारित किया गया जिसका महापौर ने अफसरों के साथ प्रतिमा इस्थापना इस्थल निर्माण कार इस्थल का निरिक्षन किया 36 गड के मुख्यमंतरी उपेश बगहल के मंचा के अनरूप एवं विधायक अरुनवोरा के निर्देश पर निगम महापौर की अध्यक्षिता में M.I.C. की बैठक में सदस्यु द्वारा शहीद वीर नारायन सिंग की प्रतिमा के लिए M.I.C. में पूर्ण बहुमत के साथ मुहर लगाई गई जिसका बुधवार को निगम महापौर धिरजबाकलीवाल ने लोक कर्म विभाग के प्रभारी अब्दुलगनी, शंकर ठाकूर, कायपर अभियंता, प्रमोद दुबे, सायक अभियंता, आर के जैन सहीत अन्ने के साथ शहीद वीर नारायन सिंग की आदम कद प्रतिमा स्थापित निर्मान कारे स्थल नयाबस चेन नई पाइंटंकी के पास निरिक्षन करते हुए अफसरों को आवशक दिशा निर्देश दिये उन्हों निर्बान कारे प्रारम होती ही कारियों में गती लाने के लिए निर्देशित किया इस अफसर पर महापौर ने कहा कि अमर शहीद वीर नारायन सिंग को युगों युगों तक याद रखा जाएगा भारतिय सोतंत्रता संग्राम में वीर नारायन सींग के एतिहासिक योगदान और उनकी वीरता पूर्वक शाहदत को देश हमेशा याद रखेगा ग्रेने सीन नियूस के दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट